तो हेलो दोस्तों, आ गया हूँ MIL hindi ka exam kab hoga आपको, आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस वालों का। बहुत सारे बच्चों का, हजारों बच्चों का डाउट है कि सर हमारा फिजिक्स ऑनर्स है तो केमिस्ट्री ऑनर्स है, जूलॉजी ऑनर्स है, अकाउंट ऑनर्स है, सर मेरा मैथ ऑनर्स है, तो सर मेरा MIL hindi exam kab hoga। कई लोग कुछ और बता रहे हैं, कुछ लोग कुछ और बता रहे हैं, है ना। कुछ ऐसे लोग हैं जो बता रहे हैं कि 15 तारीख को एग्ज़ाम होगा आपका साइंस और कॉमर्स वाले का, तो कुछ लोग बता रहे हैं group A B C D में से एग्ज़ाम होगा आपको, ठीक है। तो यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इस वीडियो में देखिए मेरे पास एक पेज है जो रूटीन का है, जो बिहार यूनिवर्सिटी ने जो पेज को जारी किया है रूटीन को, वही मेरे पास एक रूटीन है, ठीक है। चलिए, I hope कि लगभग लगभग आप लोग का जो है ना सब्सिडी का एग्जाम खत्म हो गया होगा, लेकिन कुछ बच्चों का बचा होगा, लेकिन हमें लगता है कि अधिकतर बच्चों का हो गया होगा, ठीक है। चलिए आप लोग कमेंट कीजिएगा किन किन बच्चों का हो गया। चलिए, लेकिन मेन मुद्दा यह है, मेन समस्या यह है, सबसे बड़ी समस्या है कि आखिर MIL hindi ka exam kab hoga। कुछ लोग बता रहे हैं 15 तारीख को होगा भाई, साइंस और कॉमर्स वाले का, ठीक है। लेकिन मैं कह रहा हूं आप इस वीडियो में ध्यान से देखिएगा, पूरी एकदम एक एक करके मैं समझाऊंगा, ग्रुप को समझाऊंगा, आपको कौन सा डेट पे एग्ज़ाम होगा, ठीक है, किस ग्रुप का होगा। चलिए देखिए, जो बच्चे 50-50 है, जो बच्चे 50-50 हिंदी इंग्लिश लिए हुए आर्ट्स कॉमर्स और साइंस में, उनका तो सिंपल सी बात है MIL 50-50 NH है, तो यानी कि नॉन हिंदी हुआ। Arts commerce science and commerce यानी 50-50 है, तो भाई उनका सिंपल हिसाब है यार, 11 तारीख को होगा, 11 तारीख को होगा, सेकेंड सीटिंग में होगा, इसका तो झंझटे खत्म, इसका तो सिंपल है। लेकिन 100 मार्क्स वाला जो है कब होगा, इसको चलिए समझ लेते हैं। 15 तारीख वाला पहले समझ लेते हैं। देखिए 15/11/2022 को जो लिखा हुआ है MIL science commerce या आर्ट्स फॉर जनरल। अब भैया अब ये बात को समझिए जरा, इसी में आप लोग जो है ना डाउट में बने हुए हैं, लटपटाए हुए हैं, और बहुत सारे यूट्यूबर्स भी लटपटाए हुए हैं। यार मैं खुद लटपटा गया हूँ, ठीक है ना, मैं क्यों झूठ बोलूँ यार। मैंने भी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैं, मुझसे भी गलती हो गई है, सॉरी, लेकिन अभी जो मैं बताऊँगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एकदम रियल है, ठीक है। आप लोग का एग्जाम बिल्कुल नहीं छूटेगा, नहीं तो आप अगर इसको नहीं देखिएगा तो छूट जाएगा एग्जाम, ठीक है। देखिए 15 तारीख वाला जो है, देखिए साइंस कॉमर्स एंड आर्ट्स है ना फॉर जनरल, तो भैया ये वाला जो है 15 तारीख को जो है ना, ये जनरल कोर्स के लिए है। अब जनरल कोर्स क्या होता है, तो भाई जिस तरह से आप इंटर में कैसे मा-, 5 मार्क्स यानी 500 का लेते हैं आप, इसमें कोई ऑनर्स कोई सब्जेक्ट नहीं होता, मेन सब मेन होता है।
तो उन्हीं के लिए है, उसी के लिए है भैया ये 15 तारीख को, इतना बात जान लीजिए, ठीक है। ये अरे भाई ये साइंस या ये स्लैश का मतलब या होता है, कॉमर्स है, फिर या है, फिर आर्ट्स है, फॉर जनरल, यानी कि जो भी आता है जनरल कोर्स लिए हुए है, जिनका कोई भी ऑनर्स पेपर नहीं है, जिनका कोई भी एक पेपर मेन नहीं हो, सब मेने है, यानी कि जनरल ही है, तो उनका है एग्जाम भाई 15 तारीख को। बात समझ में आया? बाकी जो बच्चे ऑनर्स लिए हैं, जिसमें से 200 का ऑनर्स पेपर हुआ होगा, पेपर 1 और पेपर 2, उनका एग्जाम देखिए कैसे कैसे होगा, ठीक है। देखिए ग्रुप बाय ग्रुप बांटा हुआ है। अब देखिए M I L group A, M, उसके बाद M I L group B, उसके बाद देखिए फिर M I L group C, ठीक है, फिर M I L group D. अब देखिए भैया सीधी सी बात यहाँ दिया हुआ है कि आपका ऑनर्स पेपर कुछ भी रहा होगा, लेकिन जो ग्रुप में आ रहा है ना ऑनर्स पेपर, उसी ग्रुप के अकॉर्डिंग आपका एग्जाम होगा। बस सीधी सी बात है। जैसे मान लीजिए ए ग्रुप है, देखिए group G R group, A group में देखिए कौन कौन सब्जेक्ट है ऑनर्स पेपर का, संस्कृत है, म्यूजिक है, इलेक्ट्रॉनिक है, सॉरी इकोनॉमिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैथ है, हिंदी है, सोशोलॉजी है। तो भैया इनमें से जिन बच्चों का ये सब सब्जेक्ट आ रहा होगा, कोई भी एक सब्जेक्ट ऑनर्स में ए, ए ग्रुप में आता है, तो बस आपका आंख बंद करके जो है ना M I L group A, तो भैया कितने तारीख को है, 12 तारीख को है, 12/11/2022 को फर्स्ट सिटिंग में होगा, ठीक है। बात समझ में आ गई? हाँ चलो अब ग्रुप बी में चलिए, अब ग्रुप बी इसको समझ लीजिए। तो भैया देखिए ऑनर्स सब्जेक्ट ग्रुप बी में आने वाला कौन कौन है, इसमें से कोई एक तो होगा कि नहीं होगा? आपको होगा ना, कोई तो एक होगा। केमिस्ट्री, ये physics, home science, political science, commerce. अब इनमें से कोई भी अगर आपका सब्जेक्ट है ऑनर्स है, ध्यान से समझिएगा, पूरा एकदम ठेठर हिंदी में समझाएंगे, ठीक है ना। बी में आ गया ना, ग्रुप बी में, तो भैया सीधी सी बात है, ग्रुप बी कहाँ है, यह ना है M I L group B, हाँ ये 12/11/2022 को नहीं, 12 तारीख को होगा भैया ग्रुप बी सब्जेक्ट, तो कब, सेकेंड सिटिंग में होगा। बस सिंपल सी बात है। ग्रुप बी में आने वाला सब्जेक्ट देख लीजिए, इसमें से कोई अगर ऑनर्स है तो भाई आपको 12 तारीख को होगा, सेकेंड सिटिंग में होगा, M I L group B 12 तारीख सेकेंड सिटिंग, ठीक है। अब आइए समझ लेते हैं ग्रुप सी वाला। ग्रुप सी के अंतर्गत आने वाला देखिए ऑनर्स में हिस्ट्री, भोजपुरी, पी के एन, बंगाली या उर्दू। अब इनमें से कोई भी अगर सब्जेक्ट अगर है आपका ऑनर्स में तो ग्रुप सी है, तो ग्रुप सी है तो देखना लीजिए यहाँ पर यह ना लिखा हुआ है M I L group C है, तो भैया 14 तारीख को है एग्जाम, 14/11/2022 को है, फर्स्ट सिटिंग में 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक हो गया। अब चलिए अब ग्रुप डी वाला समझ लीजिए। अब ग्रुप डी में देखिए आने वाला सब्जेक्ट, ग्रुप डी में। जूलॉजी है, इंग्लिश है, मैथिली है, पर्शियन है, एल एच डब्ल्यू है, फिलोसफी, फिलोसफी है, ए I H है, एन सी है ना, बॉटनी है, ज्योग्राफी है, साइकोलॉजी है। तो भैया इनमें से कोई भी अगर ऑनर्स पेपर है, इसमें से देख लीजिए ग्रुप डी में आता है, तो ग्रुप डी में आता है तो भैया यह तो सिंपल तो है, MIL ग्रुप डी या तो ये कितने तारीख को है भैया, 14 तारीख को है, सेकेंड सीटिंग में 14/11/2022 को सेकेंड सीटिंग में 2 बजे से लेकर के 5 बजे, बजे तक, ठीक है, 2 बजे से लेकर के 5 बजे तक है। तो इसमें कहाँ से डाउट है यार, कहाँ से आप लोग जो है ना, ठीक है, ये सोच रहे हो कि हाँ 15 तारीख को, नहीं भाई, इस जनरल कोर्स के लिए है, जनरल, ठीक है, समझ में आ गया ना। बस एक बार और देख लीजिएगा, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हमको नहीं लगता कि और भी वीडियो देखने की ज़रूरत होगी, नहीं। अब आइए समझ लेते हैं। जैसे कि देखिए, मान लीजिए कि हम लिख रहे हैं, देखिए मान लीजिए कि हम इज लिखे, ठीक है, इज लिखे या आर लिखे, ठीक है, ध्यान से समझिए, या एम लिखे, ठीक है, फिर प्लस में हम we four लिख दीजिए, we four मतलब I N G, ठीक है, इंग्लिश में बता रहे हैं, इंग्लिश है, एक स्ट्रक्चर है ये, ठीक है। अब देखिए is E slash का मतलब या, फिर आर या एम प्लस we four, कहने का मतलब अब यहाँ पर जनरल लिखा गया, क्या लिखा गया, जनरल लिखा गया, जनरल। तो बताओ भाई, देखिए is, is के साथ, इज के साथ एक ही ना होगा, इज के साथ जनरल होगा, यानी कि या आर के साथ जनरल होगा, ठीक है, या एम के साथ जनरल होगा, होगा कि नहीं होगा। तो भाई उसी तरह से यहाँ लिखा हुआ है साइंस, उसके बाद फिर कॉमर्स, फिर आर्ट्स लिखा हुआ है, ठीक है, और फोर्थ जनरल लिखा हुआ है। हाँ, तो भाई जनरल लिखा हुआ है तो जो बच्चे जनरल कोर्स कर रहे हैं उनका ऑनर्स नहीं है, ध्यान से सुनिए, जिनका ऑनर्स नहीं है उनका एग्जाम जो है हिंदी का MIL 15 तारीख को होगा। देखिए जिनका ऑन जनरल है, देखिए साइंस कॉमर्स और आर्ट्स जनरल होगा, उनका 15 तारीख को एग्जाम होगा फर्स्ट सीटिंग में। अब भैया अगर ऑनर्स पेपर रहता ना, ऑनर्स रहता तो खुद यह ए बी सी में आ जाता ना, ए बी सी और ग्रुप डी में आ जाता ना। दिमाग लगाइए, सेंस जरा, दिमाग, ठीक है, इतना तो होशियार है ही आप लोग, ठीक है। चलिए ऑनर्स रहता तो खुद इसमें आ जाता, लेकिन जनरल है भाई, कोई ऑनर्स पेपर नहीं है, तो बस सीधा 15 तारीख के है। एक बार जो है ना आप लोग 12 तारीख को चले जाइएगा, ठीक है, 12 तारीख को चले जाइए एग्जाम सेंटर पर, देखिएगा अरे भैया क्या हो गया, एक बार अगर परेशानी अगर हो जाइएगा, हैरानी हो जाएगा तो क्या हो जाइएगा, हाँ क्या हो जाएगा, बस इतना तो कर ही सकते हैं, ना होगा तो कोई बात नहीं है, 15 तारीख को देंगे, लेकिन 11 तारीख को ज़रूर आप एग्जाम में जाइएगा, ठीक है, नहीं तो अगर छूट जाएगा तो फिर लेने का देनी हो जाएगा, इत-, इतना बात जान लीजिए आप, ठीक है। हम्म, समझ गए ना, ये जनरल कोर्स वाले के लिए जो है MIL है ये 15 तारीख को। बाकी के जो भी आ रहा है ग्रुप के अकॉर्डिंग, ए में, फिर ग्रुप बी में, ग्रुप सी में, ग्रुप डी में, जो भी ऑनर पेपर है ना, जो भी आपका है वो ग्रुप के अकॉर्डिंग यह लिखा हुआ है। MIL ग्रुप ए में आने वाला का है 12 तारीख को, और MIL ग्रुप बी में आने वाला सब्जेक्ट का है, अ, 12 तारीख सेकेंड में। उसके बाद ग्रुप सी में आने वाला का है MIL 14 तारीख को, और डी जो है ना ग्रुप डी में जो है 14 तारीख सेकेंड सेटिंग में है, ठीक है। बाकी ये जनरल कोर्स का है। बात समझ में आ गई? आई होप वीडियो पूरी तरीके से आप लोग देख लिए होंगे और समझ गए होंगे, अब किसी भी तरह का डाउट नहीं होगा, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे चैनल पे गलत वीडियो मिल रही है आप लोग का, ठीक है, कि 15 तारीख को होगा, भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ग्रुप ए बी सी डी बटा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। अगर ऐसा होता भाई तो ये ए बी सी डी का लिखा है, नहीं लिखता ना, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है ग्रुप लिखा हुआ है, बजाबते लिखा हुआ है, जी आर लिखा हुआ ग्रुप है, तो भाई यहाँ भी तो लिखा हुआ है ना, ये देखिए ए बी सी डी लिखा हुआ है, तो ये जनरल कोर्स का है, ठीक है। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।